नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी में सरकारी टीचर कैसे बने इसके अंतरगत दोस्तों हम देखेंगे कि यूपी में जो इंटर कालेज होते हैं उसमें आप कितने तरीके से टीचर आप बन सकते हैं इंटर कालेज में जैसे कि UP TGT आप कैसे बन सकते हैं, UP PGT टीचर कैसे बन सकते हैं, Yelty Grade टीचर कैसे बन सकते हैं, UP में GIC lecturer आप कैसे बन सकते हैं, इन चारों के बारे में detail में बात करेंगे, तेकिन उसके पहले एक चोटी से जानकारी देना चाहते हैं, जैसे कि जो इंटर कालेज होते हैं सरकारी UP में, उदो तरह से होते हैं, एक असास की सहाथा प्राप्त मादमिक कालेज होता है, एक होता है राजकी इंटर कालेज, दोस्तों जो असास की सहाथा प्राप्त मादमिक कालेज होता है, इसमें जो है UP, TGT, PGT वाले टीचर बनते है ठीक है और जो राजकी inter college होता है इसमें यल्टी grade teacher और GIC lecturer वाले teacher जाते हैं ठीक है ना जो राजकी inter college होता है ये पूरूरुप से राजसरकार के अधिन होता है और जो आसास की साहता प्राव्त मात्मिक कालेज होता है इसका मुखिया प्रवंधक होता है लेकिन फिर भी जो है इसके जो टीचर होते हैं आसास की साहता प्राव्त मात्मिक कालेज में उनको वेतर रासरकार ही देती है और उनकी नियुक्ति भी रासरकार ही करती है ठीक है ना लेकिन इनका मुखिया जो होता है वो प्रवंध होता है और राजकी इंटरकालेश का मुखिया जो है रासरकार होती है ठीक है ना चलिए अब डिटेल में इनके बारे में बात करते हैं जैसे कि पहले है यूपी टीजी इसके लिए योगिता जो निल्धारित की गई है वो है graduation plus beard अगर आपका graduation complete है और आपने साथ में beard किया हुआ है तो आप आप आसानी से UPTGT teacher बन सकते हैं इसके लिए आपको जो है written exam देना होता है एक ही exam होता है बहुत ही गल्पी होता है उसको exam आप अच्छे नंबर से पास क लेजिए फिर आपका इसमें selection हो जाता है इसमें कोई भी interview नहीं होता है दोस्तों जो graduation हमने बता है graduation में आपका B.A.B.C. become तीनों में से कोई भी होगा चलेगा उसमें कोई समस्या नहीं है ठीक है ना तो graduation और beard के लिए अगर आप किये हैं तो इसके लिए आप योग है ठीक है ना चलिए इसका जो एक्जाम है वो माधिमी सिच्छा सेवा चैन बोर्ड करवाता है इसको भी आप जान लेजिए नेश्ट अब बात कर लेते हैं दोस्तों UP PGT जिसे हम पोस्ट graduate teacher के नाम से जानते हैं इसमें जो teacher होते हैं वो कच्छा 11-12 तक के बच्चों को पढ़ाते हैं इसके लिए जो योगिता निर्धारित की गई है केवाल और केवाल पोस्ट graduation है दोस्तों जिसे हम परा आसना तक हिंदी में कहते हैं इसमें इसके अंतरगत आप जो है यमे यमसी अमकाम तीनों में से कुछ भी किये हैं तो आप इसके योग हैं इसके लिए बीड की कोई ठीक है ना इसमें बीड की कोई अब सकता नहीं होती है अगर फिर भी आपने बीड यमेड या PhD किया है तो आपको 25 अंग का अधिभार भी इसमें दिया जाता है सेलेक्शन के समय लेकिन कंबलसरी नहीं है आपने बीड नहीं किया है तब भी आपका इसमें सेलेक्शन होगा चलिए next अब बात कर लेते हैं दोस्तो UPLT grade teacher UPLT grade teacher जो होते हैं दोस्तों यह राजकी इंटर कालेज में होते हैं जो कि प्रतेख जिले में एक राजकी इंटर कालेज होता ही है ठीक है ना जिसे हम government इंटर कालेज कहते हैं इसमें जो कच्छन 9 से 10 तक के बच्चों को पढ़ाते हैं वो UPLT grade teacher कहलाते हैं तो UPLT grade teacher यह 9 से 10 तक के बच्चों को पढ़ाते हैं राजकी इंटर कालेज में इसके लिए जो योगिता निर्धारित है वो है graduation plus beard आप अगर graduation complete है आपका और beard आपने किया है तो इसके लिए आप योग है ठीक है ना? graduation में आपका BA, BSC, BC, BC कुछ भी हो सकता है चलेगा इसके बाद इसका जो selection process होता है वो होता है इसमें एक written exam होता है उसको आप pass कर लिजिए तब आप इसमें select हो जाते है इसमें कोई भी interview नहीं होता है दोस्तो उम्र की अगर बात करें तो नियूंतम 21 वर्स और अडिक्तम 40 वर्स इसमें निर्धारित है ठीक है ना? और इसका exam UPPSC करवाता है जिसे हम उत्तरप्रदेश लोग से वायोग कहते हैं यह चीजी इसमें हो गई दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं UPGIC lecturer के बारे में UPGIC lecturer जो होते हैं यह भी राज के इंटर कालेज में teacher बनते हैं 11 से 12 तक के बच्चों को पढ़ाते हैं ठीक है ना? इसके लिए जो योगिता है वो है केवल post graduation पर आसना तक जीशे कहते हैं इसके अंतरगत आप EMA MSEM काम कुछ भी कर सकते हैं कोई समस्य नहीं है इसमें भी BID की कोई आउस सकता नहीं है और एक बार यह ध्यान रखिएगा एक बात जो है कि साथ्छातकार इसमें नहीं होता है दोस्तों साथ्छातकार जो है केवल PGT में होता है UP PGT में और ना तो TGT में होता है ना तो LT grade में होता है ना है GIC lecturer में होता है GIC lecturer में पहले होता था लेकिन आप हटा दिया गया है इसके अस्थान पर दोस्तों अब pre और mens दो परिक्षा होती है प्री और मेंस दो परिक्षा आप पास कर लेजिए तो आपका इसमें सेलेक्षन हो जाएगा और आप 11 से 12 तक के बच्चों को राज की इंटर कालेज में पढ़ा सकते हैं ठीक है ना तो ये महत्वूर जानकारी हो गई दोस्तो आसा ही कि जानकारी आपको अच्छी लगी होग ये जो है 60 वर्स तक के उम्र में ये रिटैर हो जाते हैं और डेजिटी पीजटी वाले 62 वर्स उम्र के बाद रिटैर होते हैं ठीक है ना तो ये सब छोटी से जानकारी थी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजगे और आपके मन मे कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पुछिएगा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सबका धन्यवाद